मॉम ने बेटे के लिए इस रूम में अलमारी और बिस्तर लगा दिया है, लेकिन बेटे को इस रूम में स्टडी टेबल भी चाहिए था, तो मॉम ने बिस्तर को साइड में करके स्टडी टेबल लगा दिया है। लेकिन स्टडी टेबल की वजह से अलमारी खुल नहीं पाती है, जिस वजह से मॉम के गहने खिड़की पर ही पड़े रहते हैं। इसलिए मॉम ने इस रूम को खाली करके डिजाइनर साहब को इस रूम को डिजाइन करने को कहा है, जिस वजह से डिजाइनर साहब खिड़की के आगे टेबल लगाकर इसके इस साइड में हैंगर लगाएंगे, जिस पर ये एक्स्ट्रा सामान टांगेंगे। फिर ये इस साइड में रेक बनाकर इसमें इसके पढ़ने की किताबें रखेंगे और इस टेबल पर यह लड़का लैपटॉप चलाएगा। अब इसके आगे अलमारी लगाएंगे जिसमें इसके कपड़े रखे जाएंगे। एक अलमारी इस कोने में लगाएंगे जिसमें इसके कुछ और कपड़े रखे जाएंगे। इनके बीच में रेक लगाकर इसमें इनके ठंड के कंबल रखेंगे। इसके नीचे एक रेक और बनाएंगे जिसमें इनका एक्स्ट्रा सामान रखा जाएगा। इसके ऊपर दीवार पर सॉकेट लगाएंगे जिससे इसका मोबाइल चार्ज हो सके। इनके आगे स्क्वायर साइज का लकड़ी की फ्रेम का स्ट्रक्चर लगाएंगे। इसके ऊपर शानदार मुलायम गद्दा लगा देंगे। अब आप भी इस रूम के नजारे को देखकर बताऊं इसमें क्या कमी है।